Hey guys, student notes में आपका स्वागत है। Advertising सीरीज़ की अनदर वीडियो है और अगर आपको पूरी सीरीज़ का लिंक चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Unethics in advertising. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, Advertising मैनेजमेंट की इस वीडियो सीरीज़ के जितने भी हमने नोट्स बनाए हैं उसकी हमने एक पीडीएफ बुक भी बनाई है। तो अगर आपको ये सारी सीरीज़ अच्छी लगती है और अगर आप इसकी बुक खरीदना चाहते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप ये देख सकते हैं कि कैसे आप हमारे इस बुक को खरीद सकते हैं। इस बुक को काफ़ी इजी और सिंपल लैंग्वेज में बनाया गया है विद example, ताकि आप अपने सारे कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की ओर। तो स्टार्ट करते हैं Unethical Advertising के मीनिंग से। Unethical Advertising का मतलब है जब कोई कंपनी मिसलीड करती है अपने कस्टमर को या फिर फॉल्स क्लेम का यूज़ करती है ताकि कस्टमर उसके प्रोडक्ट को खरीदे। इसमें कंपनी अपने फ़ायदे के लिए Unethical Advertising का यूज़ करती है। कुछ कंपनी Unethical Advertising में अपनी लिमिट्स भी क्रॉस कर देती है ताकि वो अपने प्रोडक्ट को सेल करके अच्छा प्रॉफिट कमा पाए। तो ऐसी कई अनएथिकल प्रैक्टिस मतलब एक्टिविटी कंपनी करती है competition को बीट करने के लिए और मार्केट में अपना लार्ज शेयर बनाने के लिए, जिससे कि वो प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर पाएँ और एक अच्छा प्रॉफिट बना पाएँ। Unethical Advertising की ये फाइव टाइप्स हैं। ये सब मैं वन बाय वन अगली वीडियोस में कवर करूंगा। इस वीडियो में ये सभी टाइप्स कवर नहीं करने वाला हूं क्योंकि हो सकता है कि आप में से कोई एक, एक स्पेसिफिक टाइप के बारे में जानने के लिए इंटरेस्टेड हो, तो अगर सभी टाइप में इस वीडियो में कवर कर दूंगा तो हो सकता है वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाए और बोरिंग भी हो जाए। तो इसलिए वन बाय वन इन्हें हम नेक्स्ट वीडियोज़ में कवर करेंगे। तो ये सारे टॉपिक की वीडियोज़ आपको सीरीज़ में मिल जाएंगी और सीरीज़ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, या फिर आप यूट्यूब के सर्च बॉक्स में जाके टाइप कर सकते हैं कोई भी एक टॉपिक, जैसे advertising to children by student notes, तो आपको वीडियो अवेलेबल हो जाएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपकी कोई क्वेरी है इस वीडियो या फिर किसी भी टॉपिक के लिए तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं वहीं पे आपको रिप्लाई करके या फिर अलग से वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.